हलो दोस्तो आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में दोस्तो आज मैं आप सब के लिए बहुत ही महत्वपुन टॉपिक लेके आई हूँ 15 दिन में थाइरोइट से छुटकारा पाने के लिए सबसे असरदार डाइट क्या खाए और क्या ना खाए आईए मैं आपको बताती हूँ आज मैं आपको बताऊंगे कि थाइराइट की रोगियों को अपने अहार में कौन-कौन सी चीजों का सेवन करना चाहिए और कौन सी चीजों को नहीं और साथे थाइराइट से हमेशा के लिए छुटकारा पाने के लिए क्या-क्या सावधानिया भी बरतनी चाहिए चली दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों आपको यह चांब बहुत जरूरी है कि थाइराइट के प्रॉबलम कब शुरू हो जाती है जब हमारे शरीर के थाइराइट की ग्रंधी हार्मोन के बैलंस को कम या ज्यादा मांतरा में भेज़ना शुरू कर देते है तब हमें थाई उर्यक शुरू हो जाती है। थाईर्यक के रोग्यों को इलाज के लिए घरेढ़ों उसकी यह साथ इस बात की जानकारिय हैं b 103 होतीं कि उन्हें अपने हार में क्या लेना चाहिए और क्या नहीं इसके इलावाद थाइराइड के रोग में डाइट चैट का पालन करने के साथ-साथ नियमित रूप से एक्सरसाइज भी करना चाहिए थाइराइड जड़ से खतम करने के लिए जो उपाई है कि आप थाइराइड को पहले कंड्रोल में रखे और इसे बढ़ने से रोके हाइपुधाइड दो तरके होते है हाइपोथाइराइडिजम और हाइपर्छाइडिजम हाइपोथाराइडिजम में शरीर का वजन बढ़ने लगता है gw until गर कम लगती है जोडो में दर्द रहता है हाथ-पैनों में सूझन रहती है कब जोंANे लगती है और ठंड जादा पैरो में गपकपी सी फीलिंग आती है अब हम बात करते हैं कि थाइराइट के मरीजों को कौन कौन सी चीजों का सेवन करना चाहिए और कौन कौन सी चीजों का नहीं कोई वी रोग हो चाहे उसका treatment घरेनून उसकों से कर रहे हो या फिर कोई दवा ले रहे हो अगर सही तरीके से परहेज ना रखें तो कितने भी treatment करवा ले वो फाइदा जल्दी नहीं करता वैसे ही thyroid का इलाज करने में भी होता है और आपको ये मालूम होना चाहिए कि किन खादे पदार्तों का सेवन आपको करना चाहिए और क्या खाना चाहिए तो ये जानते हैं कि thyroid में क्या खाना चाहिए thyroid वहले मरीजों को खाने में ऐसे चीजों को सामिल करना चाहिए जिनमें iron और copper पर्याप्त मात्रा में हो इनके सेवन से thyroid की function में मदद मिलती है जैसे बादाम काजू और सूरज मुखे के बीजों में copper और हरी पत्त्यों में iron भरपूर मात्रा में होता है इसलिए हरी पत्तेदार सब्चियां जादा से ज्यादा खाएं दोपहर के भूजन में एक कटोरी दही का सेवन thyroid की रोगियों के लिए बहुत ही फाइदेमंद होता है thyroid के रोगियों को ऐसे खादे पाया जाता है और मचलियों में iodine पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है इसलिए ऐसे बीमारी होने पर आपको मचली का सेवन करना चाहिए thyroid कंट्रोल में करने के लिए minerals और vitamins से भरपूर आहार भी लेना चाहिए जैसे lesson प्याज और मश्रूम में vitamins की मात्रा अधिक होती है thyroid क के मरीज को बहुत जल्दी ठकान होने लगती है यह समस्या का समाधान आप मुलेठी चूरन से कर सकते हैं मुलेठी चूरन में ऐसे उप्योक्त पोशक होते हैं जो thyroid व्रंती को संतुलित करते हैं जो ठकान को एनर्जी में बदल देते हैं thyroid की बीमारी को निजात पारने के ल चार लेटर पाने जरूर पीना चाहिए इस उपयोग से शरीर में ज्यादा गंदीगी शरीर से बाहर निकलने में मदद मिलती है और thyroid से प्रभावित व्यक्ति और महीला के लिए गाई का दूद पीना बहुत ही फायदेमंद होता है अब जानता है कि thyroid होने पर किन चीजों क सेवन नहीं करना चाहिए thyroid के पेशन को चावल मिर्च मसाले वाला भूजन मैदा अंडा और मलाई का ज्यादा सेवन नहीं करना चाहिए सोया से बनी कोई भी चीज या सोया का तेल का इस्तमाल नहीं करना चाहिए ये पूरी तरह से सोयविन तेल का परहीच करना चाहिए सब्चियों में फूल गोबी, बंद गोबी और क्रॉक्टिल का सेवन नहीं करना चाहिए इसके इलावा इन मरीजों को चीनी या तले हुए पदार्तों का सेवन नहीं करना चाहिए, पास्ट फूट का सेवन नहीं करना चाहिए, साथ ही चाय को भी दूर रखना चाहिए थाइराइड वाले पेसेंट को सिग्रेट, गुट का और तंबाकू, शराब, इत्यादी का सेवन नहीं करना चाहिए, थाइराइड की रोगियों को सफेद नमक से परहेज करना चाहिए, खाने में हमें शक काला नमक या सेंदा नमक का इस्तमाल करना चाहिए, इसके लोग से प्रभावित है, तो वो गर्वधारन की सोच रही है, तो इससे पहले डॉक्टर से अवश्य मिले और सला ले, थाइराइड की पूरी तरह से कंट्रोल में होने के बाद ही, आप रेगनेंजी के बारे में सोचे, थाइराइड से प्रभावित लोगों को कम से कम तीन महिने में एक बार इसकी जान जरूर कराने चाहिए, इससे पहले ये बात ध्यान रखे कि इस टेस्ट के 12 गंटे पहले तक आप कुछ ना खाएं और नहीं कुछ पिएं, दोस्तो ये थी हमारी आज की वीडियो, उमीद करती हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई ह अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूण रहे हैं, तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं, दोस्तो हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले, हम फिर मिलेंगे, आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉलीशन के साथ, मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू उपचारों के साथ, जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं, तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें, थेंक यू